नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल में सरकार के 2019 में वन हंड्रेड एंड थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनली जस्टिफाइड बोला है। ये बोला है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक कैरेक्टर को जस्टिफाई नहीं करती है। ये जो अमेंडमेंट हुआ था ये इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए reservation, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और सरकारी नौकरियों में इसका reservation होता है। तो इसके ऊपर काफ़ी विवाद है कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट, चूंकि ये थ्री टू एक मेजॉरिटी में जजमेंट था, तो इसको लेके काफ़ी विवाद है। इस पूरे मुद्दे को लेके, reservation के मुद्दे को लेके एक बहुत बड़ा इतिहास है। उस इतिहास के तहत तक हम आज जाने की कोशिश करेंगे और उसके लिए हमारे साथ हैं सुप्रीम कोर्ट के बहुत जाने माने लॉयर डॉक्टर केएस चौहान। तो चौहान साहब, सबसे पहले तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत शुक्रिया।
मैं आपका और NewsClick के सभी दर्शकों का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने ये मौका दिया मुझे। और ये जो सामाजिक सिस्टम है उसमें जो चेंजेस के लिए जो हम चर्चा करते हैं उससे समाज में डेमोक्रेसी एस्टेब्लिश करने के लिए हम लोग काम करते हैं।
जी। जी जी जी। आपने अभी हाल में सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद एक आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में लिखा है, बहुत ही शार्प आर्टिकल है। उसमें एक मुख्य जो आपका आर्गुमेंट है वो है कि जो वर्डिक्ट है, EWS वाला जो जजमेंट है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ जिसके तहत हमको रिजर्वेशंस एस सी, एस टी और अदर बैकवर्ड कास्ट को दी जाती है, उसको उस वैल्यूज़ को अपहोल्ड नहीं करती है। एक तरह से मतलब गैर संवैधानिक आपने कहा है। उस आर्टिकल में आपने एक जिक्र किया है जो आज की पीढ़ी को याद नहीं होगा, 1978 की वो घटना जब बाबू जगजीवन राम बनारस गए थे और एक स्टैचू उद्घाटन करते समय उनको काफ़ी जिल्लत और काफ़ी उनके खिलाफ नारेबाजी हुई थी। तो सबसे पहले तो उस पर्टिकुलर केस के बारे में मैं आपसे चाहूँगा कि आप थोड़ा सा जिक्र करके बताएं कि एग्जैक्टली हुआ क्या था, क्योंकि हम आपको तो पता है उसके बारे में।
हाँ, बे हाँ, बे, बेसिकली जो आ, हमारा संविधान है उसने जो प्रिंसिपल्स डेवलप किए वो प्रिंसिपल्स ये थे कि समाज के जो सेक्शंस हैं वो समाज के सेक्शंस क्योंकि पब्लिक सर्विसेज में, एजुकेशन में वो रिप्रेजेंटेड नहीं है, इसलिए उन सेक्शंस को भागीदारी देने के लिए reservation की व्यवस्था थी।
जी। हम्म। जी।
और ये जो EWS जो कैटेगरी बनाई गई है, ये EWS कैटेगरी मैं समझता हूँ कि संवैधानिक तौर पे सही नहीं है, क्योंकि हमारा जो समाज है उसमें जो भी गैर बराबरी है, जो भी डिस्क्रिमिनेशन है, जो भी सोशल एक्सक्लूजन है, जो भी अनटचेबिलिटी है, वो कास्ट बेस्ड है।
हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ कोई भी ऐसा उदाहरण हमें नहीं मिलता कि कोई व्यक्ति जो है उसकी इकोनॉमिक कंडीशन ख़राब होने की वजह से उसके खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन हुई हो।
जगजीवन राम के साथ क्या हुआ था वो वाला किस्से के बारे में?
हाँ, वो जगजीवन राम जी का मैं बताता हूँ।
हाँ।
जगजीवन राम जी ने 1978 में संपूर्णानंद की मूर्ति का अनावरण किया था।
हम्म। जब वो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे Jagjivan.
He was deputy prime minister.
जी।
और जगजीवन राम तो एक पुराना उदाहरण है।
जी।
जगजीवन राम जैसे आज भी बहुत सारे उदाहरण हैं। और जनरल जो हमारा समाज में जो चर्चा होती है वो चर्चा ये होती है कि भाई क्रीमी लेयर लगना चाहिए और इसमें क्लासिफिकेशन होनी चाहिए, जबकि सर्विसेज ही नहीं बची हैं।
हम्म।
अगर आप उनका अपॉइंटमेंट आप देखेंगे, जितनी जो वैकेंसीज खाली हैं, मैं समझता हूँ 80 टू 90 परसेंट वैकेंसीज वो एस सी एस टी की खाली हैं या ओबीसी की खाली हैं, क्योंकि उनको जो पोस्ट फिलअप नहीं किया जाता और इसकी वजह से उनका रिप्रेजेंटेशन उन सर्विसेज में, उनमें एजुकेशन में है ही नहीं।
जी।
और ये जो EWS कैटेगरी जिसके लिए आरक्षण की प्रावधान किया गया है, ये आ, क्योंकि S C S T O B C जो क्लास फोर और क्लास फाइव में जो आइडेंटिफाइड ग्रुप है, जो आर्टिकल 341 में शेड्यूल कास्ट आइडेंटिफाइड है, 342 में शेड्यूल ट्राइब आइडेंटिफाइड है, और अभी जो नया अमेंडमेंट करके इन्होंने 342 ए में socially and educationally backward class एक नया आइडेंटिफाई किया है।
जी।
अदरवाइज वो आर्टिकल 340 में एक कमीशन के जरिए आइडेंटिफिकेशन के बाद अदर बैकवर्ड क्लासेस की आइडेंटिफिकेशन की व्यवस्था थी। तो ये जो पूरी व्यवस्था है ये इस चीज़ के लिए बनाई गई है कि ताकि समाज के सभी घटक, समाज के सभी सेक्शंस, उनका पब्लिक सर्विसेज में, एजुकेशन में एक सर्वांगीण जो विकास हो और वो जो विकास है उसमें सब लोग भागीदार हों।
जी। जी।
और ये जो EWS कैटेगरी जिसको वो reservation देना चाहते हैं, तकरीबन 50 परसेंट के करीब आज भी उनका रिप्रेजेंटेशन है।
हम्म।
और forty nine point five percent जो reservation की व्यवस्था की गई है मंडल के जजमेंट के बाद, 15 परसेंट शेड्यूल कास्ट का है। आज शेड्यूल कास्ट भी पिछले सेंसस के हिसाब से तकरीबन 17 परसेंट पॉपुलेशन है उसकी, और शेड्यूल ट्राइब की नौ परसेंट के करीब पॉपुलेशन है और बैकवर्ड क्लास का तो चर्चा करते हैं साठ पैंसठ परसेंट तक है।
जी। जी। जी, उसके बारे में तो खैर कोई सेंसस ही नहीं, फिगर नहीं है।
तो मतलब कोई 1931 के सेंसस के बेसिस पे हम चर्चा कर रहे हैं और गवर्नमेंट उसमें कास्ट सेंसस कंडक्ट नहीं कर रही है।
बिल्कुल।
तो ये जो पूरी व्यवस्था है, ये पूरी व्यवस्था असल में जो अभावग्रस्त लोग हैं उनको सिस्टम की मेन स्ट्रीम में आने से रोकने के लिए है।
बिल्कुल।
इसलिए मैं ऐसा समझता हूँ कि ये इकोनॉमिक वीकर सेक्शन की जो कैटेगरी है, जो अपने आप में एक क्लास तो है ही, लेकिन वो जो आठ लाख रुपए जो आदमी साल में कमा रहा है उसको किसी भी आधार पे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में हाँ, नहीं कहा जा सकता।
ये ये हम बैकवर्ड वीकर नहीं कहा जा सकता। इस पर्टिकुलर वर्डिक्ट में और उसके बाद जो चर्चा हुई है उसमें एक और पुराने केस की बहुत चर्चा हुई है, इंद्र साहनी या इंदिरा साहनी 1992 उसके भी 30 साल हो गए, एक पूरे पूरा एक केस है।
हाँ इंदिरा साहनी। हाँ हाँ। यस यस।
तो मुझे उस केस के बारे में ज़रा बताइए कि ताकि हम अपने श्रोताओं को बता सकें कि वो इंदिरा साहनी केस क्या था और वो क्यों हुआ था और वो जजमेंट क्या था, क्योंकि उस जजमेंट के भी ऐसे मिलते हैं कि कुछ हर एक लोगों को, कई लोगों को वो अलग-अलग तरीके से इंटरप्रेट करके अपने आर्गुमेंट को जस्टिफाई करते हैं।
आज हम पूरे तीस साल के बाद बैठे हैं।
जी।
16 नवंबर 1992 को इंदिरा साहनी का जजमेंट आया था।
बिल्कुल।
तो 30 साल बाद भी आज हम देखेंगे कि उनका रिप्रेजेंटेशन बढ़ा नहीं है। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर जो साइंटिफिक अगर आप देखेंगे तो S C S T O B C तीनों का मिला के 30 परसेंट के करीब रिप्रेजेंटेशन सर्विसेज में है।
हम्म।
और बाकी जो रिप्रेजेंटेशन है वो तो उन्हीं क्लास का है जिनको EWS दिया, लेकिन अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस भी उसका देखें तो 49.5 परसेंट आपने reservation दिया।
हम्म। तो इंदिरा साहनी केस के बारे में बताएंगे कि वो कैसे वो केस फाइल हुआ और जजमेंट क्या था।
नहीं, जो इंदिरा साहनी केस है वो बेसिकली उससे पहले जो बैकवर्ड क्लासेस की reservation होती थी वो पाँच परसेंट तीन परसेंट स्टेट्स में डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया के बेसिस पे बैकवर्ड क्लासेस की बहुत माइक्रोस्कोपिक रिप्रेजेंटेशन होता था।
हम्म। जी।
लेकिन पहले काका कालेलकर कमीशन अपॉइंट हुए और काका कालेलकर कमीशन ने उन्नीस सौ साठ से पहले ही उन्नीस सौ छप्पन में उसने रिपोर्ट दिया।
जी।
तो आ, पहले दस बारह साल पंद्रह साल में काका कालेलकर कमीशन की रिपोर्ट आई, लेकिन उसके बावजूद उस रिपोर्ट को एग्जामिन नहीं किया गया और उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया। उसके बाद जो आ, mandal commission का जो इशू शुरू हुआ, mandal commission बेसिकली जो कांशीराम जी थे उन्होंने एक बहुत बड़ा इशू उठाया कि भाई बैकवर्ड क्लासेस को भागीदारी नहीं मिल रही है, इस वजह से mandal commission की इम्प्लीमेंटेशन हुई।
जी। होनी चाहिए।
और mandal commission की जब रिकमेंडेशन हुई तो क्योंकि समाज जो है उसके लिए तैयार नहीं था, जिन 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 लोगों को, जिन लोग जिन लोग जिन लोगों को उसमें फ़ायदा मिलना था, उन लोगों ने ही विरोध किया उसका।
तो समाज में विरोध हुआ था उसको लेके बहुत। हम्म।
ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। आज हम जैसे रमाकांत गोस्वामी ने सेल्फ इमोल्यूशन किया था, वो खुद ही बैकवर्ड क्लास है।
जी।
तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, पर्सनल लेवल पे भी हम बहुत एग्जाम्पल ऐसे जानते हैं। तो ये जो पूरी व्यवस्था थी वो क्योंकि जो मीडिया है वो अपना काम नहीं करता। दूसरे देशों में जो मीडिया है उसका डेमोक्रेटिक स्पिरिट होता है, वो सोशल डेमोक्रेसी के नॉर्म फॉलो करता है। लेकिन हमारे देश में इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं है जिसमें सोशल डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स को मीडिया अडोप्ट करता हो, जिसकी वजह से बहुत बड़े पैमाने पे हमारे देश में गरीबी है और अनपढ़ता है।
जी। जी।
क्योंकि हमारा जो देखेंगे गांव में अभी दो दो साल पहले हमारे कुछ साथी मध्य प्रदेश में गए थे, तो उन्होंने बताया कि पूरे दो गांव में उन्होंने सर्वे किया, एक भी आदमी दसवीं पास नहीं था।
हम्म।
और I was shocked, मैं कहा ऐसा नहीं हो सकता कि नहीं सर, हमने चार पाँच दिन लगाए वहाँ और हमने पूछा कोई भी दसवीं पास है तब उन्होंने कहा कि कोई आदमी नहीं है। तो ऐसी हमारे देश में आज की स्थिति है और उस स्थिति में उन लोगों की कंडीशंस को इम्प्रूव करने के लिए कोई भी सरकार कुछ नहीं कर रही है। और जो आदमी ऑलरेडी एडवांस्ड है उनको सिस्टम में बनाए रखने के लिए, उनका वर्चस्व बनाने बनाने के लिए ही इस तरह की सुविधाएं की जा रही हैं, जो मुझे लगता है संवैधानिक तौर पे सही नहीं है।
जी। तो तो विश्वनाथ प्रताप सिंह सरकार ने mandal commission के रिकमेंडेशंस को इम्प्लीमेंट किया, उसका ऐलान कर दिया और उसके बाद उस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर हुई इंदिरा साहनी के नाम से।
जी जी,
इंदिरा कांत साहनी वकील थी, वो तो, वो थी, बहुत सारी थी, तो वो उसको lead उसको लीड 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 पिटीशन बना के उसकी सुनवाई हुई।
बहुत सारी याचिकाएं थी, Indira Sawhney main lead case. जी जी
तो सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले तो जितना मुझे समझ है कि स्टे दे दिया और उसके बाद सुनवाई की और फाइनली जाके उन्होंने अपना वर्डिक्ट अनाउंस किया उन्नीस सौ बानवे में जाके, 92 में जाके।
जी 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 राइट, हाँ जी हाँ।
तो उस जजमेंट के बारे में बताइए, उसमें क्या अलाउ किया गया और क्या प्रोहिबिट किया गया, बहुत स्पेसिफिकली।
उस जज उस जजमेंट में अगर हम देखेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस जो था reservation का उसको एक्सेप्ट किया गया और ओबीसी के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेस,
जी, ओबीसीज के लिए कि ये एक सोशल कैटेगरी हो सकती है।
यस यस, वो कैटेगरी तो ऑलरेडी थी, लेकिन उसको जो रिपोर्ट है उसके इश्यूज को जब डिबेट किया गया तो ये पाया गया कि भाई इसमें बड़ा साइंटिफिक तरीके से बीपी मंडल की जो आयोग था उसने सारे डाटा को एनालाइज किया है और उसके बेसिस पे रिकमेंडेशन किया है।
हाँ, स्टडी किया था।
आज भी मैं समझता हूँ वो रिपोर्ट केवल डेढ़ परसेंट या दो परसेंट ही लागू है, क्योंकि सर्विसेज और एजुकेशन में थोड़ा लागू हुआ है, अदरवाइज वो रिपोर्ट आज भी लागू नहीं है।
हम्म
जो बहुत बड़े पैमाने पे जो हमारी समस्या है वो ये है कि जो सोशल डिग्रेडेशन है, सोशल ग्रेडेशन है सोसाइटी में, उसकी वजह से एक कास्ट दूसरी कास्ट से घृणा करती है, और वो ये समझती है कि मैं इससे सुपीरियर पोजीशन में हूँ, इसलिए मेरी अच्छी पोजीशन है। और उनको अपनी कंडीशंस को इवेलुएट करने के लिए जो ऑब्जेक्टिव क्राइटेरियाज होते हैं वो क्राइटेरिया वो अडॉप्ट नहीं करते।
हम्म।
mandal commission की रिपोर्ट जो है बहुत साइंटिफिक बेसिस पे उन्होंने डेवलप किया और उन्होंने 52 परसेंट पॉपुलेशन को आइडेंटिफाई किया कि ये बैकवर्ड क्लास है।
जी। जी।
और उसी रिपोर्ट में जस्टिस पांडियन ने पैरा 32 33 जो इंदिरा साहनी का जो जजमेंट है, जो एससीसी में रिपोर्टेड है, उसमें उन्होंने डाटा क्लासीफाई किया।
जी।
52 परसेंट ये डाटा है, 15 परसेंट शेड्यूल कास्ट का है, साढ़े सात परसेंट शेड्यूल ट्राइब का है और सत्रह point fifty eight percent unreserved category जो है उन उनका डाटा है। उस सत्रह पॉइंट फिफ्टी एट परसेंट में से तकरीबन सात परसेंट जो लोग हैं, जैसे जाट हैं, मराठा है, वो अब अपने आप को बैकवर्ड क्लास उस समय नहीं मानते थे वो, लेकिन क्योंकि जब कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम ने वर्क करना शुरू किया तो आज वो ये समझते हैं कि हम बैकवर्ड क्लास हैं और वो उसका अपना राइट्स चाहते हैं।
हम्म।
लेकिन जब उनका इशू कोर्ट के सामने आता है तो 50 परसेंट की जो सीलिंग है उसको दिखा के उनका जो राइट है उसको नकार दिया जाता है।
जी।
और वही जब अनरिजर्व कैटेगरी को बेनिफिट देने की बात आती है तो वो 50 परसेंट सीलिंग जो है वो एक डिसेंटिंग जजमेंट बन के रह जाता है और मेन जजमेंट उसको दरकिनार कर देता है।
जी। इंदिरा साहनी पे फिर से वापस जाते हैं कि एक तो आप बता रहे हैं कि उस जजमेंट में बैकवर्डनेस को एक सही फ्रेमवर्क या पैरामीटर माना गया reservation एक्सटेंड करने के लिए।
जी जी। यस यस
क्या इंदिरा साहनी केस के जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने इकोनॉमिक फैक्टर्स को, इकोनॉमिक क्राइटेरिया को किसी तरह से इंट्रोड्यूस किया था? क्योंकि हम लोग जो लीगल एक्सपर्ट्स नहीं हैं, क्रीमी लेयर की बात वहीं पे मेरे ख्याल से शुरू होती है और एक सीलिंग लगा दी जाती है कि इससे ज़्यादा जो कमाते हैं, जिन परिवारों से लोग आते हैं, उन लोगों को reservation ओबीसी कैटेगरी में नहीं मिलेगा।
हाँ। जी जी।
तो वो क्रीमी लेयर का जो इकोनॉमिक क्राइटेरिया है वो किस तरह से सुप्रीम कोर्ट के इंदिरा साहनी केस में आ, सामने पेश किया गया?
नहीं, मैं ऐसा समझता हूँ कि जो इंदिरा साहनी का जो जजमेंट था वो नाइन जज को क्यों गया, एक इशू ये है।
जी। जी।
दूसरा इशू जो एक,
शुरुआत मेरे ख्याल से एक जज से हुआ था, फिर एक जज से धीरे धीरे बढ़ता गया।
हाँ, मतलब वो दो जज होता है सुप्रीम कोर्ट में, एक जज नहीं होता है।
ओके।
दो जज, तीन जज, पांच जज, सात जज, फिर ऐसे नाइन जज को।
जी।
बेसिकली एक state of Kerala versus N M Thomas का जजमेंट है जो 1995 में सुप्रीम कोर्ट ने शेड्यूल कास्ट को रिलैक्सेशन का एक केस था, उस केस को रिकंसीडर करने के लिए नाइन जज बेंच कंस्टिट्यूट की और नाइन जज बेंच को ये मंडल का जो इशू था वो भेजा।
हम्म। जी। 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 वो भेजा गया।
वो जो थॉमस का जो केस था उसमें फाइव टू टू, जैसे अभी दो का डिसेंट है, उसमें भी पांच लोग मेन जजमेंट में हैं और जस्टिस एच आर खन्ना और ए सी गुप्ता वो डिसेंटिंग जजमेंट का पार्ट है। तो उन्होंने ये माना था कि ये जो राइट टू reservation है ये क्लासिफिकेशन है, मीन्स ये फंडामेंटल राइट है।
हम्म।
वैसे क्योंकि ये फंडामेंटल राइट के चैप्टर में आता है, पार्ट थ्री का पार्ट है, तो फंडामेंटल राइट तो कॉन्स्टिट्यूशनल डेफिनेशन से ही है।
जी।
लेकिन उसके बावजूद सिक्स जजेस ने कहा कि क्वेश्चन टू ए उसमें इंदिरा साहनी में था, वो डिसाइड किया।
जी।
क्वेश्चन टू ए के तहत उन्होंने ये डिसाइड किया कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल क्लासिफिकेशन है और कॉन्स्टिट्यूशनल क्लासिफिकेशन में इट इज़ परमिसिबल कि आप इस तरह की क्लासिफिकेशन बना के उनको आइडेंटिफाई करके तब उनको आप जो भी बेनिफिट्स हैं सर्विसेज में, एजुकेशन में आप दे सकते हैं। लेकिन जो तीन जजेस थे, तीन जजेस थे justice Thoman, justice Kuldip Singh and justice R M Sahai, उन्होंने डिसेंटिंग जजमेंट दिया। उन्होंने कहा ये एक्सेप्शन है और डॉक्टर अंबेडकर भी मानते थे कि ये reservation के जो प्रोविजन है ये एक्सेप्शन है। लेकिन जस्टिस सुब्बा राव, जो टी देवदासन का केस हुआ 1964 में, जस्टिस सुब्बा राव ने उसमें डिसेंटिंग जजमेंट दिया और डिसेंटिंग जजमेंट में जो ये जो एक्सेप्शन का जो क्राइटेरिया है, उन्होंने कहा कि भाई ये एक क्लासिफिकेशन बनाने के लिए एक परमिटेड क्राइटेरिया है सिक्सटीन वन और सिक्सटीन फोर।
हम्म। जी।
सिक्सटीन फोर एक क्लासिफिकेशन डेवलप करने के लिए एक इलस्ट्रेशन है कि आप ऐसी क्लासिफिकेशन बना सकते हैं, तो ऐसी क्लासिफिकेशन बनाएंगे तो वो कॉन्स्टिट्यूशनली जस्टिफाइड होगी।
हम्म।
और इस वजह से जो मेजोरिटी जजमेंट था जिसमें जस्टिस जीवन रेड्डी थे, जो चीफ जस्टिस कानिया, आपका चीफ जस्टिस बाद में चीफ जस्टिस हुए वेंकट चलैया, चीफ जस्टिस अहमदी वो भी बाद में चीफ जस्टिस हुए, और जीवन रेड्डी चार की जजमेंट वो थी, और जस्टिस सावंत, पी बी सावंत का कंकरिंग जजमेंट था, रत्नावल पांडियन का भी कंकरिंग जजमेंट था।
जी। जी। हम्म।
अब हम दूसरे इशू पे आते हैं कि इकोनॉमिक क्राइटेरिया का जो इशू है, उस समय जब नरसिम्हा राव की सरकार आई तो उन्होंने एक ओएम इशू किया और उस ओएम के तहत जो ये अमेंडमेंट है इसका रेप्लिका उन्होंने ओएम के तहत ये डिसाइड किया था कि हम जो अनरिजर्व कैटेगरीज है उनको 10% इकोनॉमिक आधार पर आरक्षण देंगे।
जी। जी। हम्म। जी।
और सुप्रीम कोर्ट की जो मैंने सिक्स और थ्री का जो रेशो बताया उसमें सेवन टू टू दो जजेज का, उनका भी अगर उनको बहुत एक्सप्रेसली एनालाइज करें तो उनका भी डिसेंटिंग नहीं है, लेकिन अगर हम उसको एक्सट्रीम आइडिया में देखें तो सेवन इज टू टू, क्योंकि उसमें भी ऐसा माना गया मेजोरिटी ने, मेजोरिटी के अलावा एक जज ने और ज्वाइन किया और उन्होंने कहा कि ये इस तरह का क्राइटेरिया नहीं हो सकता क्योंकि हमारे संविधान में इकोनॉमिक आधार पर आरक्षण की कोई व्यवस्था नहीं है, इसलिए ऐसा नहीं हो सकता।
जी। हाँ। कोई व्यवस्था नहीं है।
इवन अदरवाइज जो उन्होंने ये भी डिसाइड किया, संविधान के अलावा भी इश्यूज उन्होंने डिसाइड किए, उन्होंने कहा कि केवल इकोनॉमिक आधार पे अगर कोई क्लासिफिकेशन की जाएगी तो वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगी। तो उस बेसिस पे अगर इस बेंच को इसको वैलिड करना था तो इस बेंच को ये अलेवन जजेज को भेज, पहले नाइन जजेज को भेजना था कि मंडल सही या नहीं है, पहले वो डिसाइड करेंगे।
जी।
उसके बाद वो अलेवन जजेज इसको अप अपहोल्ड कर सकते थे, ना कि फाइव जज बेंच इसको अपहोल्ड कर सकती है।
आगे तक। जी।
इसी तरह जैसे reservation प्रमोशन को मंडल में मना किया गया कि मंडल में reservation प्रमोशन नहीं होना चाहिए, लेकिन उसके लिए जो अमेंडमेंट हुए उस अमेंडमेंट्स को वैलिड कहा गया M Nagaraj versus Union of India, एक 2006 का जजमेंट है उसमें।
जी। जी। आपसे एक सवाल है, क्योंकि आपने कई सारे और केसेस का जिक्र किया, आपका जो आर्टिकल छपा था इंडियन एक्सप्रेस में, ठीक उसके एक दो दिन पहले ही एक और कमेंटेटर फैज़ान मुस्तफ़ा साहब जो लीगल इश्यूज़ पे काफ़ी लिखते हैं अलग अलग जगह, तो उन्होंने भी एक आर्टिकल लिखा था जिसमें उनका मुख्य आर्गुमेंट ये था कि EWS verdict underscores that judiciary has been a reluctant supporter of caste based reservation.
जी। हाँ हाँ जी जी।
मतलब ना कि not not just this verdict, लेकिन इसके पहले भी जो सारे वर्डिक्ट्स थे और जजमेंट्स थे, तो वो एक तरह से रिलक्टेंट, मतलब बहुत ज़्यादा उत्सुक या उत्साहित नहीं होते थे reservation को साबित करने में।
नहीं नहीं, मैं मैं प्रोफेसर
तो सबसे पहले जो है पहला जो केस है इसमें जिसका जिक्र होता है जब हम पढ़ते हैं, तो उन्नीस सौ बावन का जो दोराईराजन केस बोलते हैं, जिसके चलते हाँ जिसके चलते पहला संविधान में अमेंडमेंट होता है, तो वहाँ से लेके अभी तक की एक लंबी आ, मतलब कड़ी हमको एक टाइमलाइन देखने को मिलती है।
हाँ चंपकम दुराई राजन। जी जी।
तीस साल आपने जिक्र किया उन्नीस सौ बावन से अभी और साल सत्तर साल होने को हो गए।
उन्नीस सौ इक्यावन से, उन्नीस सौ इक्यावन में।
हाँ, इक्यावन जजमेंट आते आते बावन हो गया था, एग्जैक्ट डेट के पॉइंट पे रेफरेंस वही आता है।
हाँ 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 हाँ।
तो सत्तर साल का सुप्रीम कोर्ट जुडिशियरी का और reservation का मुद्दा, इसको आप किस तरह से एनालाइज करते हैं? क्या सपोर्टिव रही है या क्रिटिकल रही है इसके?
नहीं, मैं फैजान मुस्तफ़ा साहब का जो आर्टिकल है मैं उसको एंडोर्स करता हूँ।
जी। जी।
और जितने भी इश्यूज अगर आप जैसे आप mandal commission के बाद reservation प्रमोशन के लिए अमेंडमेंट किया गया, 1995 में अमेंडमेंट हुआ, आज सत्ताईस साल हो गए हैं, लेकिन
जी। जी। मतलब प्रमोशन में, सरकारी प्रमोशन में reservation होनी चाहिए।
पर reservation की व्यवस्था होनी चाहिए डेफिनेटली, और बैकवर्ड क्लास के लिए उसमें नहीं है, बैकवर्ड क्लास के लिए भी मैं मानता हूँ reservation प्रमोशन होनी चाहिए, क्योंकि उनका भी हायर पोजीशन में कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं है।
हाँ। हाँ। होनी चाहिए।
इसलिए हायर पोजीशन में जब तक रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा, वो पॉलिसी मेकिंग बॉडीज में नहीं होंगे, तब तक उनके हक अधिकार सुनिश्चित नहीं हो सकते। जहाँ तक फैजान मुस्तफ़ा साहब जो एनालाइज कर रहे हैं, अब अगर इसको हम नागराज का जो जजमेंट देखें, नागराज का जो जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की पांच जजेस ने उसको भी डिसाइड किया था।
जी। जी।
इसमें मैंने ये आर्ग्यू भी किया कि भाई ये नागराज की तरह नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर नागराज अलेवन जज डिसाइड करते, चाहे वो उन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को अल्ट्रा वायरस कहते, चाहे वो उनको कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड बताते, लेकिन वो एक प्रिंसिपल डेवलप होता जिसको मानते।
जी जी जी। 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 हम्म।
आज नागराज के बाद आ, भी 2006 में नागराज आया तो 16 इयर्स है पास्ट, लेकिन 16 साल में वो एटलीस्ट 80 परसेंट ऑफ स्टेट्स में वो आज इम्प्लीमेंट नहीं है।
2006 का हाँ। हम्म।
तो इसलिए ये जुडिशरी, अब जैसे जो जरनैल सिंह का केस है उसने
जरनैल सिंह का केस जिसका ज़िक्र आपने अपने आर्टिकल में किया था, वो 2018 का केस है।
जी जी हाँ 2018 का है।
हाँ।
बेसिकली क्या हुआ कि ये जो ना नहीं लेमैन को समझाने वाला ही मैं बताता हूँ।
मतलब लेमैन को समझाने के लिए कैसे हाँ हाँ।
जो नागराज का जजमेंट है, नागराज के जजमेंट में उन्होंने चार कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को constitution seventy seventh, eighty first, eighty second और एटी फिफ्थ अमेंडमेंट, तो चार अमेंडमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड कहा।
85 हाँ। ठीक।
क्यों कहा? क्योंकि उस केस में हम इंटरवीनर्स थे और वो शायद राजा राम पाल का केस मेरे पास नहीं होता तो सब शायद हमें आर्ग्यू करने को भी नहीं मिलता, क्योंकि वो केस था और चीफ जस्टिस सभरवाल बहुत उसकी ड्राफ्टिंग से प्रभावित थे।
जी। राइट।
तो इसलिए मैंने कहा my lord nobody has argued my point, तो उन्होंने टाइम दिया, पंद्रह मिनट कहा था लेकिन आधा दिन दिया, वो अलग सब्जेक्ट है।
जी।
लेकिन बेसिक क्या हुआ कि अमेरिका में reservation प्रमोशन है, बहुत सारे कंट्रीज में है, मतलब हमने उस समय उस समय उस उस नो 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 वहाँ इसमें reservation affirmative action बोलते हैं बाकी में, लेकिन जो प्रमोशन का जो इशू है उसमें reservation प्रमोशन है, quota है हमारे की तरह।
हम्म। हाँ बिल्कुल, वो तो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन बोलते हैं वहाँ पे। नहीं नहीं, मैं कह रहा हूँ कि पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन के नाम से होता है। हाँ हाँ।
तो चीफ जस्टिस सभरवाल ने कहा whether they follow quota system, मैंने कहा यस my Lord. तो एक United State versus Philip Paradise एक जजमेंट था, वो जजमेंट किसी तरह रिसर्च करते हुए हमारे हाथ लग गया, तो उसके बेसिस पे अदरवाइज तो ये चारों अमेंडमेंट अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाने थे, और अगर वो हमें आर्ग्यू नहीं करने देते तो भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो जाने थे, क्योंकि बेसिकली जो ओपिनियन थी वो तो खिलाफ थी, ओपिनियन कोई उन अमेंडमेंट के पक्ष में नहीं थी।
हम्म। जी।
लेकिन जब मैंने यूएस कॉन्स्टिट्यूशन का जजमेंट दिया और यूएस कॉन्स्टिट्यूशन में ये बताया कि उनके कॉन्स्टिट्यूशन में हमारा जो आर्टिकल 14 है उस तरह का उनके फोर्टीन्थ अमेंडमेंट में इक्वलिटी के लिए, इक्वल प्रोटेक्शन के लिए प्रोविजन है। अदरवाइज उनके कॉन्स्टिट्यूशन में कोई रिप्रेजेंटेशन का कोई सिस्टम नहीं है, लेकिन उन्होंने इक्वलिटी प्रोटेक्शन को इस तरह से इंटरप्रेट किया कि reservation प्रमोशन की भी व्यवस्था उन्होंने की और 50 परसेंट तक reservation प्रमोशन की व्यवस्था की फिलिप पैराडाइज जजमेंट में, जो 1986 में सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया, और उसके बाद वहाँ पे इफेक्टिवली वो लागू हो रहा है।
जी।
हमारे देश के लोग भी वहाँ जाते हैं तो उनको साउथ एशियन quota और उस सब में एजुकेशन में, एम्प्लॉयमेंट में, सब में उससे बेनिफिट मिलता है।
जी। अलग अलग quota में उनको एक्सेस जी। उनका जी।
लेकिन जब वो हमारे देश में आते हैं तब वो उसको जो बैकवर्ड क्लासेज हैं उनको वो नहीं देना चाहते।
जी, आपसे एक आखिरी सवाल।
जी।
अभी ये जो लेटेस्ट जजमेंट आया EWS का, आपने कहा कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ के खिलाफ है, तो क्या फर्दर आप इसकी जुडिशियल स्क्रूटिनी करने के कोई रास्ते दिखाई देते हैं आपको?
नहीं, जुडिशल स्क्रूटनी के रास्ते हैं क्योंकि हम इसमें रिव्यू फ़ाइल करने वाले हैं और रिव्यू के बाद क्यूरेटिव पिटीशन होती है।
जी।
रिव्यू में तो मोस्टली क्योंकि चार जजेज की एक्सप्रेस ओपिनियन है, रिव्यू में तो बहुत ज़्यादा हमें उम्मीद नहीं लगती है।
जी। जी। हम्म।
और लेकिन क्यूरेटिव पिटीशन में तीन चार सीनियर जजेज भी उसमें एसोसिएट होते हैं।
जी।
तो वो बेसिक इशू जो जैसे mandal commission की जो प्रेसिडेंट है उसकी वैल्यू को आ, जो है रिजेक्ट किया इस बेंच ने, तो वो इशू ऐसा है कि वो जाना चाहिए लार्जर बेंच को और जो भी फैसला होगा वो कम से कम ग्यारह जज की बेंच उसको करे, क्योंकि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज़ को अपहोल्ड करना है आपने, वो आपने रिप्रेजेंटेशन देना है तो जो अनरिप्रेजेंटेड सेक्शन है उनको आप रिप्रेजेंटेशन देना चाहिए, ना कि जो ऑलरेडी रिप्रेजेंटेड है उनको आप रिप्रेजेंटेशन देंगे।
जी। तो जी।
केवल जगजीवन राम का इशू नहीं है।
जी।
अभी रामनाथ कोविंद साहब जब राष्ट्रपति बने थे तो वो राजस्थान में गए, उनको मंदिर में एंट्री नहीं हुई।
जी। जी। जी।
देश का राष्ट्रपति है, अब उसकी उससे ज़्यादा इकोनॉमिक अगर तनख्वाह का मामला देखा जाए सबसे ज़्यादा तनख्वाह उसी की है, लेकिन उसको वहाँ एंटर नहीं करने दिया उन्होंने।
जी। हम्म।
कोई
इकोनॉमिक इकोनॉमिक कारणों से डिस्क्रिमिनेशन नहीं होती है, जात के आधार पे ही होती है, इससे यही सा, सा, साबित होता है।
यस यस ये यही मेरा ये, यही मेरा बेसिस है। और उसके बाद जब वो हुआ, उनको जब नहीं नहीं जाने दिया, उन्होंने कोई एक्शन नहीं लिया, कोई एफआईआर कुछ नहीं हुआ। तो डॉक्टर अशोक मेघवाल नाम का मेडिकल डॉक्टर, उसने तीन दिन बाद उस जो प्रिस्ट था उसको इंजर्ड किया और ग्रीवियस इंजरीज हुई।
हम्म। जी।
तो जो समाज है वो ज़्यादा रिएक्ट कर रहा है, क्योंकि जो पॉलिटिकल ऑफिस जो होल्ड कर रहे हैं, जो पॉलिटिकल ऑफिस में जाते हैं वो समझौता कर लेते हैं। इसी वजह से जो अनटचेबिलिटी, सोशल डिस्क्रिमिनेशन ये कम नहीं हो रहा। इसके बाद वो जाते हैं उड़ीसा के एक मंदिर में, उड़ीसा में उनकी बीवी को धक्के वक्के मारे गए, उसका भी क्रिमिनल केस चल रहा है, वो शायद आउटलुक में
जी। जी। लेकिन इन सब से ये साबित होता है कि डिस्क्रिमिनेशन उनके खिलाफ उनकी अर्थव्यवस्था या उनकी इनकम के बेसिस पे नहीं, लेकिन उनकी जो जन्म से जो जो जाति का जो आइडेंटिटी है उसी के आधार पे उनके खिलाफ जो भी क्रिमिनल एक्शन हुआ उनके खिलाफ।
नहीं, वो जो हमारे समाज का ही नहीं है, इंटरनेशनल लेवल पे भी अगर आप देखेंगे उसके आर्टिकल्स हैं, हमने आर्टिकल भी दिए।
जी।
प्रोफेसर फिश जो है उनका आर्टिकल है और आ, उनके आर्टिकल में उन्होंने एक्सप्लिसिट एग्जामिन किया है।
जी जी।
उन्होंने कहा कि जो इकोनॉमिक क्राइटेरिया है उसके बेसिस पे क्लासिफिकेशन नहीं की जा सकती, और ये इस तरह की जो क्लासिफिकेशन जो इकोनॉमिक क्राइटेरिया पे बेस्ड होती है वो एक आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन है, क्योंकि वो बहुत वेग क्राइटेरिया है।
जी।
आज मैं मान लो आठ लाख तो बहुत ज़्यादा इन्होंने रखा, अगर ये कम भी रखते, आज मान लो आठ लाख मेरा इनकम नहीं है और मैंने आज अप्लाई कर दिया एक पोस्ट के लिए, उसके बाद शाम को ही मेरी लॉटरी निकल जाती है या कोई और मुझे ऐसा बेनिफिट मिल जाता है और मेरी इनकम बढ़ जाती है तो मैं एक्सक्लूड हो जाऊंगा उससे।
जी। जी। तो आप तो आपको वो बेनिफिट नहीं मिल हाँ हाँ तो आपको नहीं मिलेगा। बिल्कुल।
तो ऐसा आर्टिफिशियल क्राइटेरिया और उसके बेसिस पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है किसी भी किस्म की।
जी।
समाज में अगर डिस्क्रिमिनेशन है, अगर इकोनॉमिक आधार पे, तो वो किया जा सकता है, उसके हम खिलाफ नहीं है।
जी। जी।
लेकिन अगर समाज में डिस्क्रिमिनेशन जाति के आधार पे है तो जाति के आधार पे ही उसको आपको क्योर करना पड़ेगा, क्योंकि ये जो क्राइटेरिया है, ये बिल्डअप जो किया जाता है, ये उस इश्यूज को रिफॉर्म करने के लिए किया जाता है, ना कि उसको कॉम्प्लिकेट करने के लिए।
सर पे ही reservation मिलना चाहिए। जी। जी।
जो इकोनॉमिक आधार पे जो आरक्षण की व्यवस्था है, ये उस प्रिंसिपल्स को कॉम्प्लिकेट करती है, क्योंकि जो लोग सोशली एडवांस नहीं है वो इकोनॉमिकली भी एडवांस नहीं है, बट वो उनको उस कैटेगरी में उन्होंने नहीं रखा।
जी।
पर मैं ऐसा मानता हूँ कि उनको रख के भी आप इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते।
जी जी जी।
हालांकि हमारे साथियों का व्यू ये है कि अगर उनको रख लिया जाए तो जस्टिफाई किया जा सकता है, क्योंकि जो समाज की व्यवस्था है उसको आपने देखना है कि समाज में क्या व्यवस्था है, उसको हम कैसे रिफॉर्म कर सकते हैं। तो सोशल डेमोक्रेसी तभी एस्टेब्लिश हो सकती है जब समाज के डिफरेंट सेक्शंस जो है उनका सब इंस्टीट्यूशंस में रिप्रेजेंटेशन हो।
राइट राइट। चौहान साहब, आपने बहुत अच्छी तरह से इस कॉम्प्लिकेटेड मुद्दे को समझाया और हम आपको मतलब बेस्ट ऑफ लक कहेंगे कि आपके क्यूरेटिव पिटीशन में।
चलो, thank
तो ये थी बात। EWS का जजमेंट आया, इकोनॉमिक आधार पर चौहान साहब ने हम लोगों को समझाया कि इसका कोई बेसिस नहीं है, reservation अगर होनी चाहिए वो आइडेंटिटी या जात के आधार पे होनी चाहिए। जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है इसकी कहानी अभी आगे चलती रहेगी क्योंकि क्यूरेटिव पिटीशन आने वाला है। तो आज का ये प्रोग्राम मेरे ख्याल से एक तरह से प्राइमर के तौर पर आगे आने वाले दिनों में आप लोगों के लिए ये साबित होगा। धन्यवाद।